Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और cracknow यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, इम्पोर्टेंट टॉपिक आज मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। बहुत महत्वपूर्ण ये डाटा रहेगा, बहुत महत्वपूर्ण ये प्रयास है हमारा और मेरे कुछ फ्रेंड्स का, मिलके हमने एक कलेक्टिव डाटा इकट्ठा किया है और एक्सपीरियंस है लोगों को मेंस लिखने का, इंटरव्यू तक पहुंचने का और आगे भी सिलेक्शन की प्रोसेस तक का। तो इस उन सब से बातचीत करके मैंने ये डाटा जो है कलेक्ट किया है और इसमें से मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। इसमें सिर्फ जीएस का मैं बात करूँगा, लिटरेचर ऑप्शनल के लिए नेक्स्ट वीडियो आएगा, उसमें मैं ऑप्शनल के लिए भी बात करूंगा सेम तरीके से। इंपॉर्टेंट टॉपिक की मैं बात करूं तो इससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर कर दूं कि bpscmains के लिए मैंने एक प्रोग्राम चलाया है जिसका नाम है जी bpscmains प्रो इस जो है प्रैक्टिस प्रोग्राम। तो bpscmains प्रैक्टिस प्रोग्राम जो कि निःशुल्क रहेगा मेरे भाइयों के लिए, मेरे दोस्तों के लिए, मेरे छोटे स्टूडेंट्स के लिए, तो बिल्कुल फ्री है। उससे जुड़ने के लिए आपको सिर्फ चैनल सब्सक्राइब कर लेना है और मैं जल्दी ही कल तक मोस्ट प्रॉब्ली एक वीडियो के माध्यम से आपको इन्फो दे दूंगा कि कैसे आप जुड़ सकते हैं टेलीग्राम से भी और कब से वो प्रोग्राम शुरू हो रहा है। मोस्ट प्रॉब्ली परसों से शुरू हो जाएगा या फिर कल से हम देखेंगे, जैसे काम कर रहा हूँ मैं उस चीज़ पे, बट जल्दी ही आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फिलहाल हम वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें कवर करेंगे। मेरा मानना ये है और आप लोग भी बेहतर तरीके से समझते हैं कि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम को अप्रोच कर रहे हैं तो सबसे पहले उसका जो है रणनीति बनाने की ज़रूरत होती है और सबसे ज़रूरी होता है कि आप समझें कि उसमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। तो हम पेपर को समझते हैं किस प्रकार का पेपर आता है मेंस में। GS one, GS two नाम के दो जनरल स्टडीज़ के पेपर होते हैं जो कि यूपीएससी में चार हुआ करते हैं, मतलब एथिक्स भी उसमें ऐड हो जाता है। जनरल स्टडीज़ के अलग-अलग अपने पेपर होते हैं, ऑप्शनल अलग होता है। लेकिन बिहार में थोड़ा अलग है, यहाँ पे GS one और GS two दो पेपर होते हैं, उसके बाद ऑप्शनल पेपर होता है और एक कंपलसरी क्वालिफाइंग पेपर होता है हिंदी इंग्लिश का, उसकी हम बात भी नहीं करेंगे क्योंकि वो हो जाता है। जो सिलेक्शन दिलाता है वो GS one और GS two के साथ साथ ऑप्शनल पेपर होता है। इस दोनों को अगर हम देखें तो GS one भी 300 मार्क्स का होता है और GS two भी जो है 300 मार्क्स का ही होता है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं GS one में कौन-कौन से पेपर आते हैं। तो इसमें हिस्ट्री होता है, स्टैटिक पोर्शन होता है जिसको आजकल DI के नाम से लोग बुलाते हैं क्योंकि DI के ही क्वेश्चन इसमें आते हैं। तीसरा होता है करंट प्लस IR का सबमर्ज पेपर होता है। तो ये सेक्शन है बेसिकली, पेपर तो एक ही होता है लेकिन इसका जो सेक्शन डिवाइडेड है वो हिस्ट्री, स्टैटिक्स और करंट प्लस IR का है, GS one का तीन पोर्शन। वैसे ही GS two में क्या तीन सेक्शन आते हैं, एक पॉलिटी एंड गवर्नेंस का सेक्शन होता है, इंडियन इकोनॉमी का सेक्शन होता है और एक साइंस एंड टेक का जो है पोर्शन होता है। तो हिस्ट्री आप इतिहास जान ही रहे हैं, स्टैटिक्स मैंने बता दिया, DI data interpretation बोलते हैं, करंट प्लस IR इस ये अंतर्राष्ट्रीय संबंध और करंट अफेयर यानी समसामयिकी हो गया। हिंदी वालों के लिए मैं बता रहा हूँ, आगे मैंने हिंदी में सब लिखा भी हुआ है। पॉलिटी एंड गवर्नेंस का मतलब हो गया राज्य व्यवस्था और प्रशासन, इंडियन इकोनॉमी का मतलब हो गया आर्थिक जो भारतीय अर्थव्यवस्था, और साइंस एंड टेक का मतलब हो गया विज्ञान और तकनीकी और प्रौद्योगिकी, इसको कह सकते हैं। ठीक है, तो ये मैंने आपको बताया G S one, G S two कैसे इनके पेपर होते हैं। बिल्कुल अब इसकी इंपॉर्टेंस क्यों है ये भी देख लीजिए। तो हिस्ट्री में आपको छः क्वेश्चन वहाँ देखने मिलते हैं, छः में से तीन करना जो है मोस्ट प्रॉब्ली ज़रूरी होता है, छः में से तीन ही करने होते हैं आपको, यानी कि आपको चॉइस यहाँ ठीक ठाक मिलती है। अड़तीस मार्क्स जो है ईच क्वेश्चन के होते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अड़तीस मार्क्स का ईच क्वेश्चन होता है, यानी तीन मार्क्स अड़तीस अड़तीस के होते हैं। स्टैटिक यानी जो डीआई है इसमें चार क्वेश्चन होते हैं जिसमें से दो करना होता है। ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन होता है, ये छत्तीस का ईच होता है, यानी सेवेंटी टू का टोटल डीआई होता है, जो दो क्वेश्चन आपको चार में से करने होते हैं। ग्राफ दिया होता है उसके आधार पर ये सॉल्व करना होता है। तो स्टैटिक्स का बहुत महत्वपूर्ण रोल इसलिए होता है क्योंकि दो क्वेश्चन है इसमें आपको करने हैं चार में से, अगर आपने दोनों ही कर दिए तो आपको 72 मार्क्स बिल्कुल मिल जाते हैं, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव टाइप का जो है क्वेश्चन है, सेट है या फिर कहें कि पोर्शन है। तो स्टैटिक लाइक मैथ जिसमें अगर आपने सही किया तो पूरा मार्क्स मिलेगा, जबकि हिस्ट्री जैसे जो सब्जेक्ट हैं, करंट का भी जो सब्जेक्ट हो गया, पॉलिटी हो गया, ये सब्जेक्टिव इन नेचर है और इनका आंसर कुछ भी हो सकता है, सबके हिसाब से अलग अलग हो सकता है, इसलिए इनमें फुल मार्क्स कभी नहीं मिलेंगे आपको। हमेशा थर्टी एट में से आप twenty four, twenty three, twenty five आप कर रहे हैं स्कोर, तो बहुत बड़ी बात मानी जाती है, क्योंकि सब्जेक्टिव इन नेचर जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं कि अलग अलग सबका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। इसीलिए स्टैटिक का जो पार्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान से सुनिएगा इस बात को। थर्टी सिक्स मार्क्स के दो क्वेश्चन होंगे, थर्टी सिक्स ईच, वैसे चार होते हैं बट आपको दो ही करना है, तो आप इसमें चॉइस देख सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी का है बट इंपॉर्टेंट है, तो इस पर बात करेंगे अभी हम आगे की कैसे इसको अप्रोच किया जा सकता है। करंट प्लस I R में पांच क्वेश्चन होते हैं जिसमें से तीन आपने करने होते हैं, अड़तीस ईच ये भी होता है, तो इसमें एक दो अड़तीस अड़तीस के और एक छत्तीस का होता है, मतलब पेपर का मैं बता रहा हूँ, मार्क्स का, क्वेश्चन के मार्क्स टोटल ये तीन सौ हो जाएंगे जब आप इनको ऐड करेंगे तो, क्योंकि तीन इंटू अड़तीस ये हो जाएगा, तीन इंटू अड़तीस ये हो जाएगा और दो इंटू छत्तीस ये हो जाएगा, टोटल मिला के थ्री हंड्रेड मार्क्स बन जाते हैं। ऐसे ही हम जी एस टू में देखेंगे तो जी एस टू में मैंने आपको पॉलिटी एंड गवर्नेंस बताया, तो इसमें चार क्वेश्चन होते हैं जिसमें से तीन करने होते हैं, इसीलिए पॉलिटी को स्पेशल ध्यान देना जरूरी होता है क्योंकि इसमें जो है ज़्यादा चॉइस नहीं होती, चार क्वेश्चन में से तीन करना होता है और अड़तीस मार्क्स का ईच क्वेश्चन होता है, यानी thirty eight into three polity and governance. और इसमें क्या पढ़ सकते हैं वो मैं आगे बताऊंगा, बहुत ईजी हो जाएगा इस वीडियो के बाद आपका आगे का सफ़र। इंडियन इकोनॉमी यानी भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करें तो इसमें पांच क्वेश्चन आते हैं जिसमें से तीन ही करने होते हैं और अड़तीस मार्क्स ईच इसके भी होते हैं। साइंस एंड टेक में चार क्वेश्चन आते हैं, जैसे बिल्कुल यहाँ स्टैटिक में आता है वैसे यहाँ पे चार में से दो करने होते हैं, छत्तीस मार्क्स ईच इसका भी होता है, ठीक है।
तो ये जो है पेपर का पैटर्न समझा दिया मैंने आपको कि किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि ये आपको भविष्य में रेफर आप इसको कर पाएँ आसानी से। और cracknow इसीलिए जो है यूनिक है प्लेटफॉर्म है, क्योंकि मैं यहाँ पे यूनिक तरीके से आपको चीज़ें जो है इलेबोरेट करता हूँ ताकि आपकी हेल्प हो पाए अच्छे लेवल पे, ठीक है। और मेरी कोई इसमें स्वार्थ भी नहीं होता है कि मैं छुपाऊँ आपसे चीज़ें, हम फ्री ऑफ कॉस्ट ही सब कुछ अवेलेबल कराते हैं। बस आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हेल्प मिलती रहे इन फ्यूचर भी। हिस्ट्री की बात करते हैं सबसे पहले। मैंने जैसा कि आपको पेपर सेट यहाँ पे बता दिया है किसका कितना है, तो हिस्ट्री में देख रहे हैं आप छः में से तीन करने होते हैं। अगर आप जितना मैं बोलूँगा उतना कर लोगे तो छः में से तीन आप वहाँ आराम से बना पाओगे, विद चॉइस बना पाओगे, ये मेरा दावा है। तो आपको हिस्ट्री में, इतिहास में क्या-क्या करना है, तीन आर्ट आपको जरूर पढ़ लेनी है, जो कि बहुत अच्छे से, जितना मैं बोल रहा हूँ इसमें से क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, तो आपको इसको जो भी इससे रिलेटेड होगा, जैसे पाल आर्ट की मैं बात कर रहा हूँ, पाल कला की मैं बात कर रहा हूँ, तो पाल कला से संबंधित व्यक्तित्व, इसकी विशेषताएं, इसका प्रभाव, इसका प्रभाव बुद्ध के कला पे या इसका प्रभाव बिहार पे, सब देखना है, ठीक है। तो ये अभी मैं बताऊंगा कैसे। तो तीन आर्ट आपको पढ़नी है, पाल आर्ट, पटना कलम और मौर्यन कला। मधुबनी की भी लोग बात करते हैं बट इतना इंपॉर्टेंट रहता नहीं है। आप ये तीन कर लोगे तो काम हो जाएगा, इनमें से कोई एक पूछता है तो पाल कला, पटना कलम और मौर्यन कला को तीन को अच्छे से करना है। मौर्यन कला एक अलग जो है अभी देखेंगे इसमें, तो ये मैंने आपको बता दिया पाल कला, पटना कलम, मौर्यन कला। जब मैं आपको प्रीलिम्स पढ़ा रहा था तो पटना कलम के बारे में मैंने बताया था कि ये लोग जो है मुगल एम्पायर जो था वहाँ से मूव हुए और तब ये पटना में जाके जब इन्होंने कला दिखाई, अपने चित्र बनाए, तो ये पटना कलम के नाम से प्रसिद्ध हुआ। वो मैं प्रीलिम्स में थोड़ा हिंट दे चुका था आपको मेंस के बारे में, वहाँ विशेषताएं भी बताई थी कि आम आदमी पे बेस्ड होती हैं ये सब चीज़ें। बट यहाँ मैं आपको मेंस का सिलेबस समझा रहा हूँ और इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं करा रहा हूँ, तो यहाँ अभी मैं पढ़ाने की स्थिति में नहीं हूँ, जल्दी वीडियो भी कवर कराना है मेरे को ताकि आपको सब जल्दी से समझ आ जाए, ठीक है। तो मैंने तीन को बताया, बहुत अच्छे से आपने पढ़ना है। अब मैं आपको अप्रोच बताता हूँ कि आपको पढ़ना कैसे है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट तो वही चीज़ है कि आपको पढ़ना कैसे है। तो पाल और कल, मौर्य कला से क्वेश्चन आता है, इसके फीचर्स से कि इसकी विशेषताएं क्या हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यही होती है, कला से विशेषताएं पूछी जाती हैं। एक फिर आता है इम्पैक्ट, यानी इसका प्रभाव क्या है। सबसे ज़रूरी तो यही है कि अगर हम किसी चीज़ को देख रहे हैं तो उसका प्रभाव किसी चीज़ पर पड़ा होगा, तभी उसको क्वेश्चन बनाया गया है। अगर कोई चीज़ इम्पैक्टलेस है यानी प्रभावहीन है तो उससे क्वेश्चन क्यों ही बनेगा, राइट। तो प्रभाव पड़ता है इसका, बुद्ध का, जो बुद्ध की कला है या बुद्ध की विशेषताएं हैं उनका प्रभाव दिखाई देता है पाल और, पाल और मौर्य कला पे। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि बुद्ध का जो है कला पे क्या प्रभाव रहा है, ठीक है, समझ में आया। बुद्ध का प्रभाव इस कला पे क्या रहा, पाल कला और मौर्य कला पे, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कई बार।
और इस कला का प्रभाव बिहार पे क्या पड़ा है, ये है। दो अलग-अलग चीज़ें हैं कि बुद्ध का इम्पैक्ट क्या दिखाई देता है इस आर्ट पे, यानी पाल पे और मौर्यन पे, और इस पाल और मौर्यन आर्ट का प्रभाव क्या दिखाई देता है बिहार पे। इस अप्रोच के साथ अगर आप क्वेश्चन को प्रिपेयर करके जाएंगे तो फिर किसी भी टाइप का क्वेश्चन आ जाए आप बना पाएंगे, राइट। आपको समझ आया मैं क्या कह रहा हूँ। पाल आर्ट आपको करना ही है, उसकी विशेषताएं करना ही है, उससे सब पढ़ना ही है, पटना से भी मौर्यन से भी, बट आपको ये भी तरीके से पढ़ाई करनी है जिस जो भी आप करेंगे कि उसका इम्पैक्ट जो है बिहार पे क्या है, ठीक है। लाइक आप इंडेक्स स्कीम कुछ भी कर रहे हैं तो बिहार में उसका क्या प्रभाव है, क्योंकि आप अल्टीमेटली बीपीएससी देने जा रहे हो तो you have to write on it कि, uh, what is the impact on Bihar, ठीक है। तो this is the very important thing which you have to be, uh, serious about कि क्या देखना है और क्या छोड़ना है, ठीक है। सबसे ज़रूरी यही होता है। और मेंस में आपको, आ, बहुत सब्जेक्टिव लिखने का चांस मिलता है बिहार में, तो इसलिए आप अच्छे से इसको देख के जाएंगे। चलिए अगला देखते हैं। मैंने अभी आपको ये हिस्ट्री में आर्ट बता दिया है, टॉपिक एक। अब दूसरा एक जनजातीय विद्रोह टॉपिक नंबर टू है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी ट्राइबल मूवमेंट से। हिंदी इंग्लिश मैंने दोनों को ध्यान में रख के वीडियो बनाया ताकि किसी को भी प्रॉब्लम ना हो। तो जनजातीय विद्रोह यानी ट्राइबल मूवमेंट्स में से तीन को आपको बहुत अच्छे से देखना ही है, कोल, संथाल और बिरसा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना कि ट्राइबल मूवमेंट्स में अगर आप देख रहे हो तो ट्राइबल मूवमेंट्स क्या है वो पता होना चाहिए, इसके कारण क्या रहे हैं वो पता होना चाहिए, प्रकार कैसे रहे, यानी हिंसक था या अहिंसक था, क्या चीज़ें रहीं और इसकी विशेषताएं पर्टिकुलर, अ, विद्रोह की। लाइक कि अगर बिरसा मुंडा की आप बात कर रहे हो तो वहाँ पे उन्होंने इंटरनल प्योरिफिकेशन की बात की, यानी आत, जो अंत, अंतर शुद्ध की, अंतर, अंतः शुद्धिकरण की बात की, जिसमें उन्होंने, आ, जो है ये कहा कि हम किसको माने किसको नहीं माने, अहिंसा की जो है बात की गई इसमें, या धार्मिक उत्थान की जो बात की गई। तो ये विशेषताएं आपको पता होनी चाहिए किसी भी, अ, जो भी आप मूवमेंट पढ़ रहे हो, क्योंकि अगर आप बेहतर तरीके से तैयारी करना चाहते हो तो वो आपको उसी लेवल पे पता होना चाहिए। तो ट्राइबल रिवॉल्ट की मैंने बात की, इसमें तीन इंपॉर्टेंट हैं, कोल, संथाल और बिरसा, जिनसे लगातार क्वेश्चन आता रहता है। संथाल और बिरसा को आपको सेपरेटली भी पूछा जाता है, ठीक है। कई बार तो ऐसा होता है जनजातीय विद्रोह की बात कर दो तो आपने जो मन में आया उसके बारे में लिख दिया, तीन चार एग्जाम्पल सेट करके, बट कभी-कभी क्या है संथाल और बिरसा से सेपरेट क्वेश्चन भी देखने मिलता है, तो आपको इनको बहुत अच्छे से करना है। इसमें वही कि रीज़न क्या थे इनके, टाइप इसका क्या रहा और ये कितने पार्ट में रहा, यानी चरण की भी बात आती है। और इंटरनल प्योरिफिकेशन जैसी थ्योरी जो दी गई, आ, बिरसा में, यानी कि जो इन्होंने आत्मशुद्धिकरण की बात की या जो अंदर रिफॉर्म किया अपने, आ, इसके, आ, मूवमेंट के दौरान, जो इन्होंने जितने भी नारे दिए या दीकू वाली बात आती है, बाहरी लोगों को ये क्या बोलते थे, इन्होंने क्या जो है, अ, नैतिक माना, वो सब चीज़ें जो इनकी विशेषताएं हैं वो आपको पता होंगी तो काम हो जाएगा, ठीक है। जनजातीय विद्रोह में आपको समझ आ गया होगा क्या देखना है। तीसरा महत्वपूर्ण टॉपिक है पीजेंट मूवमेंट यानी किसान आंदोलन। इसमें भी सेम वही तरीका रहेगा, रीजन आपको पता होना चाहिए क्या है, टाइप पता हो, शॉर्ट नोट आप सेना, Short note on Sahajanand Saraswati बहुत बार पूछा जाता है बिहार में, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए जनजातीय विद्रोह के कारण देख लोगे, टाइप देख लोगे तो काम हो जाएगा, बट सहजानंद सरस्वती पे एक शॉर्ट नोट अलग से लिखने आ जाता है, तो इनके बारे में एक शॉर्ट नोट प्रिपेयर करके आप रहेंगे ताकि आपको बहुत अच्छे से लाभ हो पाए। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपको पता रखनी है। अगर आपको ये सब चीज़ें समझ आ रही हैं कि मैं बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लैरिटी के साथ आपको बता पा रहा हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब मैं मेंस में भी जो है प्रैक्टिस में भी इन सब चीज़ों को इंक्लूड करूँगा और आपको बेहतर लाभ होगा, मैं ऐसा मानता हूँ, मेरी ऐसी फीलिंग है। आपकी क्या फीलिंग है मुझे बताइएगा कि मैं आपको हेल्प कर पा रहा हूँ कि नहीं। 1857 एक महत्वपूर्ण अगला टॉपिक हो जाता है, रीजन ऑफ द रिवोल्ट आपको पता हो, इसमें एक्सपेंशन इसका कहाँ कहाँ हुआ, यानी प्रसार कहाँ कहाँ हुआ, किन किन समुदायों का इसमें सहयोग मिला, किस किस लीडर का किस प्रकार से इसमें सहयोग है, ऐसा पता कर सकते हैं। क्रिटिसिज्म पूछा जाता है कि जो है ये किस, कोई इसको कहता है कि ये जनजाति जो है ये सेना का विद्रोह था, कोई कहता ना ये सैनिक विद्रोह था, ना ये कोई आज़ादी का संघर्ष था। तो ये सब स्टेटमेंट वाइज आपको पता हो किसने क्या बोला और इसको एक्सपेंशन इसका कैसा हुआ, कौन लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, रीज़न इसके क्या थे और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ा आने वाले समय पे, वो भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। बिहार पे इसका क्या अफेक्ट रहे ये भी आपको पता होना चाहिए। कुंवर सिंह स्पेशली इसमें आपको एक नोट, शॉर्ट नोट रेडी करना चाहिए कुंवर सिंह पे 1857 से रिलेटेड, क्योंकि अल्टीमेटली आप बीपीएससी दे रहे हो तो बिहार से जो भी क्वेश्चन बनेगा उसमें बिहार का जिक्र आपको करना ही है। ये बात ध्यान रखना, बार बार बोल रहा हूँ। If you are attempting any question in BPSC you have to connect और लिंक that question with Bihar. ठीक है, बिहार से जरूर जोड़ देना है क्वेश्चन को, कैसे भी जोड़ो, ठीक है, बिहार से जोड़ो, that is why आपको नंबर बहुत अच्छे मिल जाएंगे। This is the only reason जो लोग अच्छा स्कोर करते हैं वो कैसे चीज़ों को तोड़ मरोड़ के फिर वही प्रस्तुत करते हैं, वही दिखाते हैं जो एग्जामिनर देखना चाहता है। अगर आप 1857 का रिवॉल्ट लिख रहे हो तो बिहार पे उसका क्या इम्पैक्ट है, बिहार का विद्रोह पे क्या इम्पैक्ट है, कुंवर सिंह का क्या इम्पैक्ट रहा, ये अगर लिख दोगे तो लगेगा मास्टर एकदम गदगद हो जाएगा कि वाह जी कॉपी में से आग उठा दी। तो आग ही लगानी अल्टीमेटली, आपकी कॉपी देख के मास्टर धुआं धुआं हो जाए कि वाह वाह क्या लिखा है लड़के ने, ठीक है, या लड़की ने। चलिए अगला महत्वपूर्ण टॉपिक है चंपारण सत्याग्रह से भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। इसका गहन अध्ययन आपको करके जाना है चंपारण का, क्योंकि इसको वाटर शेड बोला जाता है और ये क्या कहलाता है, नव प्रवर्तन, या कहते हैं कि इसका जो मतलब होता है कि जो नया कुछ दौर शुरू हुआ, तो उस नव प्रवर्तन के दौर से इसकी संज्ञा दी जाती है चंपारण सत्याग्रह की। और गांधी जी का पहला है इसलिए बहुत महत्वपूर्ण भी हो जाता है। गहन अध्ययन आपको इसका कर लेना चाहिए, इस पे एक अच्छा सा आपको नोट बना लेना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपको चार से पाँच ले-, पेज लिखना है, तो आप देख लीजिए कि आपको चार से पाँच अड़तीस मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, तो आपको कितना ज़्यादा उसमें डीप लिखना होगा, कितना ज़्यादा लिखना होगा। इसलिए आप बहुत अच्छे से नोट अपना प्रिपेयर करें, क्योंकि साइंटिफिक डाटा ये कहता है कि अगर आपने मान लीजिए दस पेज पढ़े हैं तो आप एग्ज़ाम हॉल में खुद उसमें से सत्तीस परसेंट जो है ऑलमोस्ट पहुंचा पाते हो। कई लोग तो दस परसेंट तक ही पहुंचा पाते हैं, यानी कि आपने दस पेज पढ़े तो आपको याद रहेगा सिर्फ थर्टी परसेंट, और थर्टी परसेंट में से आप कितना डिलीवर कर पाते हो वो एक अगली बात है। तो इसीलिए आप जितना ज़्यादा प्रिपेयर करेंगे उतने अच्छे से वहाँ एग्जाम में एक्सप्रेस कर पाएंगे, नहीं तो वर्ड्स कम पड़ जाते हैं कई बार अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए। ये मेंस में भी काम आता है और ये व्यक्तिगत जीवन में भी ऐसा होता है कि भावनाएं व्यक्त नहीं कर पाते हैं लोग, ठीक है। चलिए 1942 का जो आंदोलन है उससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। आज़ाद दस्ता यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, जेपी से संबंधित है। आज़ाद दस्ता का रोल क्या रहा, इससे क्वेश्चन 1942 के रिवॉल्ट में आता रहता है, आंदोलन में। बिहार का रोल क्या रहा वो भी पूरा एक अलग से आ जाता है, तो आप इसको भी ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और इसका आंदोलन का बिहार पे क्या प्रभाव रहा ये भी आप देखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब हमने ये सेक्शन वन देखा है, अब सेक्शन टू देखेंगे, यानी हमने पेपर वन जी एस वन का सेक्शन वन जो कि हिस्ट्री था उसको देख लिया। अब सेक्शन टू देखेंगे जो कि है डी आई। जैसा कि मैंने बताया इसमें से थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के दो क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करने होते हैं। तो डी आई बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये जो है पूरा ऑब्जेक्टिव बेस है। अगर इसमें से दोनों क्वेश्चन आपने ठीक कर दिए तो ये बिल्कुल आपके पूरे मार्क्स 72 मिलते हैं, और जो इसको नहीं कर पाता है वो बाहर ही समझे अपने आप को, वो बाहर हो ही जाता है, क्योंकि DI is very important, DI को आप नहीं छोड़ सकते हो, ठीक है। तो ग्राफ बेस्ड इसमें क्वेश्चन आता है जो आपको अटेम्प्ट करना होता है, मस्ट नीडेड मस्ट अटेम्प्टेड ये जो क्वेश्चन होता है। पीवाईक्यू आप इसके लिए देख के जाएंगे पूरा, ठीक है। अब तक जितना है, चाहे अट्ठावनवीं उनसठवीं से अच्छे से आप पीवाईक्यू का अगर करेंगे तो पचास के आसपास पीवाईक्यू हो जाएगा, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ। और मेंस के लिए सबसे अच्छा पीवाईक्यू ही होता है। ये मैंने आपको टॉपिक बताए हैं, ये तो प्रिपेयर करना ही है, बट पीवाईक्यू तो आप नहीं छोड़ेंगे। अट्ठावनवीं उनसठवीं जितना ज़्यादा से ज़्यादा पीवाईक्यू लिख पाएँ उनको आंसर करें, रोज़ प्रैक्टिस करें। जो मेंस होता है ये पढ़ने का एग्जाम नहीं है, मेंस है लिखने का, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप स्कोर करेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने जो है मेंस के लिए प्रैक्टिस प्रोग्राम शुरू किया है, उसमें मैं आपकी हेल्प करूंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लिख पाएँ, क्योंकि जितना ज़्यादा लिखेंगे उतना अच्छी प्रैक्टिस होगी और वो एग्जाम में काम आएगा। अल्टीमेटली पढ़ा हुआ काम नहीं आने वाला है वहाँ पे, आप कितना डिलीवर कर पा रहे हो, कितना लिख पा रहे हो, वही काम आएगा, ठीक है। तो पीवाईक्यू के साथ साथ आप आर एस अग्रवाल बुक के पीछे भी कुछ क्वेश्चंस इसके डी आई के दिए हुए हैं, उनको भी आप रेफर करेंगे, ठीक है। ये मस्ट, अ, नीडेड है और ये आपको करना ही है, ठीक है, मस्ट टू do चीजें मैं बता रहा हूं आपको, ये नहीं छोड़ सकते, जितना भी मैं आपको बता रहा हूं ये करना ही होगा। मेंस का मैंने पहले ही बोला, वही जुड़ें जो मेहनत कर सकते हैं, अन्यथा ना जुड़ें प्लीज, क्योंकि मेरा भी समय ना बर्बाद करें और अपने साथ मजाक भी ना करें, धोखा ना दें स्वयं को कृपया। सेक्शन थ्री देखेंगे, इसमें करंट प्लस आईआर आता है। तो करंट आप जानते ही हो, जो करंट इन न्यूज़ रहता है या फैक्ट्स इन न्यूज़ रहते हैं। जैसे पीवाईक्यू की अगर हम बात करें, डोकलाम पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एनआरसी पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है, मिशन शक्ति पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो अब आप समझ रहे हैं ना मेरा क्या तात्पर्य है करंट इन न्यूज़ से, कि जो उस समय चर्चा का बड़ा मुद्दा होगा वहीं से क्वेश्चन बन जाएगा। एनआरसी काफ़ी बड़ा मुद्दा रहा, डोकलाम विवाद चीन के साथ बड़ा मसला रहा, मिशन शक्ति बहुत इंपॉर्टेंट मिशन रहा है, तो इन ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो रिलेशन विद अदर कंट्रीज कैसे हैं, किसके साथ, अगर मान लो कॉमकासा साइन कर लिया गया अमेरिका के साथ, ठीक है, तो वहां से क्वेश्चन बन सकता है। बेका साइन किया गया तो क्वेश्चन बन सकता है। एपेक में जो है इंडिया नहीं है तो वहां से क्वेश्चन बन सकता है। आसियान कंट्रीज से हमारे संबंध कैसे हैं, नॉर्थ ईस्ट पॉलिसी क्या है, लुक ईस्ट पॉलिसी क्या है, आदि आदि आदि। ऐसी जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि international relation is the part of section three, तो यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछेगा। इंडेक्स बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, सीधे सीधे इंडेक्स से पूछ रहा है। एचडीआई के बारे में एक क्वेश्चन पूछा गया बीपीएससी में, तो इंडेक्स आपको अच्छे से पता हो तो वहां बात बन सकती है आपकी। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से क्वेश्चन आता है, यानी जितनी भी इंटरनेशनल बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है उनका रोल क्या है या उनसे संबंधित। आप पीवाईक्यू देखेंगे तो समझ जाएंगे। मैं पीवाईक्यू पे आपको प्रैक्टिस कराऊंगा अभी, तो वहां इस चीज़ को और अच्छे से डिटेल करेंगे। आपको फिलहाल मैं सिलेबस समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको क्या करना है और महत्वपूर्ण टॉपिक हैं ये सारे। स्कीम इन न्यूज़ तो मस्ट नीडेड है, मैंने बता ही दिया, मिशन शक्ति पूछा जा चुका है, तो आगे और भी सारे मिशंस पूछे जा सकते हैं। ठीक है, मेक इन इंडिया जैसी क्वेश्चन दो दो बार पूछ लिए गए हैं, same repeat question. BPSC repeat question पूछता है तो पीवाईक्यू करना बहुत जरूरी होता है, क्यों हो सकता है कि आपने वो पीवाईक्यू में करा, अगले साल आप भी उसको कर रहे हो, तो मजा ही आ जाता है, लाइफ हो जाती है एकदम झिंगा लाला। ठीक है, झींगा लाला वाली नहीं, झिंगा लाला वाली। चलिए जीएस पेपर टू देख लेते हैं। सेक्शन वन, इसमें क्या होता है, पॉलिटी एंड गवर्नेंस होता है, यानी राज्य व्यवस्था और प्रशासन। इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया कि संविधान और संविधानवाद में क्या अंतर है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन एंड कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म में डिफरेंस क्या है। ठीक है, difference between constitution and constitutionalism पूछा गया क्वेश्चन पीवाईक्यू में, तो ये आप प्रिपेयर करके रखो। ऐसे क्वेश्चन क्या है, रिपीट भी नहीं होते ना, तो आपकी क्लैरिटी को जो है मेंटेन करते हैं। एक दिमाग में एक ब्रॉड क्लैरिटी अगर रहती है तो ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपको बेनिफिट करता है, क्योंकि पेपर सब्जेक्टिव है ना, mains is the subjective paper. तो आप इसमें जो आपके पास अच्छी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है आप उसको लिख सकते हो जहां आपको चांस मिले। ठीक है, क्योंकि लिटरेचर के पेपर को आप करंट से जोड़ सकते हो, इकोनॉमी के पेपर को आप पॉलिटी से जोड़ सकते हो। इसीलिए तो कहा जाता है कि जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप सीखेंगे, जितना आप सीखेंगे आप उतना बेहतर होंगे, और जितना आप बेहतर होंगे उतना अच्छा आप रैंक ले पाएंगे। तो इसीलिए आपको जितना मैं बोल रहा हूँ उतना करो और जितना ज़्यादा आप क्रिएटिव हो सकते हो उतना हो। चार्ट का प्रयोग करो, वेन आरेख का प्रयोग करो, डायग्राम का प्रयोग करो, जो कर सकते हो करो। आंसर को बहुत अच्छा दिखाओ, लुक वाइज वो अच्छा लगे, पढ़ने में अच्छा लगे, तब मज़ा आएगा। ठीक है, चलिए मैंने आपको बता दिया। एक अगला फंडामेंटल राइट यानी मौलिक अधिकार से लगातार क्वेश्चन आता है और इसको थोड़ा डीप पढ़ना है। आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 के बारे में बहुत अच्छे से देख सकते हैं। आर्टिकल जो इम्पोर्टेंट हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के लिए और जो भारतीय सिटीजन के लिए, लाइक 15, 16, 19, 21, 21 उसमें नहीं होता है, बट इसको तो आपको ऐड करना है। 15, 16, 19, 29, 30 जो है ये तो होते ही हैं, तो इनको आप रखेंगे और बाकी फिर ये इन 19 और 21 को अच्छे से आपने सेपरेट भी देखना है। तो मौलिक अधिकार से कई सारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे मैंने जो अभी आपको बताया मेंस की जो है अपने प्रोग्राम की प्रैक्टिस वाला जो वीडियो बनाया, उसमें मैंने आपको बताया था कि एक क्वेश्चन मौलिक अधिकार से अभी पैंसठवीं बीपीएससी में पूछा गया कि संविधान जहां एक तरफ मौलिक अधिकार को देता है तो दूसरी तरफ छीन लेता है। तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें आप लिखने के लिए थी कि इन पर जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं उससे, या फिर जो अफ्सपा जैसी चीज़ें लागू हो जाती हैं उससे, या फिर जो जनजातीय क्षेत्रों में जो है एंट्री नहीं मिलती उससे, फिर उसके बाद रिजर्वेशन सिस्टम। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप इसमें लिख सकते थे, बट अल्टीमेटली आपको यही बताना था कि ये सिर्फ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं जो कि बहुत ज़रूरी होते हैं लगाना। तो इसके बिना जो है चीज़ें नहीं चल सकती और जो डीपीएसपी हैं उनको भी लागू करना है, समरसता लानी है, समानता लानी है, तो समानता लाने के लिए ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं। तो ये आपको सपोर्ट भी करना होता है। कैसे मेंस लिखा जाता है वो तो मैं सिखाऊंगा ही आपको जितना मैं कर सकता हूँ आपके लिए, बट मैंने आपको ये बताने की कोशिश की कि मौलिक अधिकार से लगातार क्वेश्चन आता है तो इग्नोर नहीं करना है, और किस लेवल पे पढ़ना है वो भी मैं आपको साथ के साथ समझाता जा रहा हूँ। क्षेत्रीय पार्टी यानी रीजनल पार्टी से क्वेश्चन आता है, इनका रोल पूछ लिया जाता है कि रीजनल पार्टी का रोल क्या है, क्योंकि बिहार में जो है रीजनल पार्टी का ही लंबे समय तक शासन रहा है, तो इसलिए ये इससे क्वेश्चन आता है। बिहार में इम्पैक्ट और रीजनल पार्टी का जो है एक पूरा इम्पैक्ट से क्वेश्चन बनता है। ऐसे ही प्रेशर ग्रुप यानी दबाव समूह से भी क्वेश्चन बनते हैं, इसका भी रोल पूछा जाता है। बिहार में भी आपको लिंक तो करना ही है हर क्वेश्चन को बिहार से। निर्वाचन आयोग काफ़ी चर्चा में बना रहता है, इसलिए इससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ध्यान रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत फेवरेट टॉपिक होता है ये, यूपीएससी भी पूछता है, स्टेट भी पूछता है, एकात्मवाद और संघवाद, ठीक है, इनके सरकारों के बीच विवाद रहता ही है इस पे, यानी फेडरलिज्म एंड यूनिटरी गवर्नमेंट का जो सिस्टम है इसमें क्या यूनिटरी है और क्या फेडरलिज्म का जो है घोतक है, द्योतक है, क्या डिनोट करता है, ये इनसे बनता ही है। फेडरलिज्म एंड यूनिटरी गवर्नमेंट वाला क्वेश्चन तो आपको पता ही होना चाहिए बहुत अच्छे से, बहुत डिटेल में कंपैरिजन भी कर सकते हो with other countries, if you can then you have to do it, तो ये इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। फिर आता है गवर्नर एंड प्रेसिडेंट। आजकल जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको ऑब्वियसली आपने लिंक तो करना ही है गवर्नर और प्रेसिडेंट को आपको, और कंडीशन इन बिहार तो इसको मस्ट रिलेट करना है, ठीक है। गवर्नर से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, अभी हाल फिलहाल में जो पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया तो कठपुतली जैसे किसी शब्द का इस्तेमाल किया गया था। तो गवर्नर और प्रेसिडेंट आप इससे ज़रूर पढ़ के जाएंगे। और मैंने कहा कुछ भी पढ़ना है तो उसको बिहार में उसकी कंडीशन क्या है उससे तो रिलेट करना ही है, मस्ट रिलेट करना है, ठीक है। जुडिशल रिव्यू यानी जुडिशल एक्टिविज्म, जो जुडिशियल रिव्यू को और एक्टिविज्म को क्या कहते हैं हिंदी में, न्यायपालिका की जो सक्रियता है, ठीक है, न्यायिक सक्रियता और न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक है। रिव्यू को कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन और जुडिशल एक्टिविज्म को कहते हैं न्यायिक सक्रियता। इस पे बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसको अच्छे से आपने पढ़ना है, ठीक है। पंचायत और प्रियम्बल बी एफ बीपीएससी में आजकल ये पिछले दो तीन साल से नहीं पूछा जा रहा है, बट अब इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि नहीं पूछा गया है काफ़ी टाइम से, तो अब पूछा जाए। तो ये आपके लिए ब्रेड ऑन, ये जो है बटर ऑन ब्रेड है कि इसको आपने करना ही है, करके जाइए। एक्स्ट्रा प्रिपरेशन हमेशा एक स्टेप आगे चलने की कोशिश करिए। तो पंचायत और प्रियम्बल को बहुत अच्छे से कवर करके जाइए, हो सकता है क्वेश्चन आपने देखने मिल जाए इसमें, ठीक है। अब आ जाते हैं सेक्शन टू पे, इंडियन इकोनॉमी एंड ज्योग्राफी। तो ज्योग्राफी वाला पोर्शन बहुत कम ही होता है इस चीज़ में, एक इकोनॉमी से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, very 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 important agriculture sector Bihar में, क्योंकि वहाँ की अर्थव्यवस्था कृषि आधारित है, तो क्वेश्चन बहुत बनते हैं। ऑल डायमेंशन इसकी कवर करने हैं, मैंने आपको बताया भी है कैसे, लाइक कि M S P, M S F, जो एम एस पी दिया जाता है उसका क्या है, लोन वेवर यानी जो कृषि के ऋण मिलते हैं उस पे भी क्या है, जो छूट दे दी जाती हैं वो, सब्सिडी दे दी जाती हैं वो, या सेक, जो एग्रीकल्चर की स्थिति क्या है, प्रभाव क्या है, इसमें और क्या उपाय किए जा सकते हैं। तो इस तरह एग्रीकल्चर का पूरा आपको पता हो, बेरोजगारी भी इससे आप जोड़ सकते हो। तो एग्रीकल्चर का ब्रॉड वे में आपको पता होना जरूरी है, बिहार के लिए बहुत अच्छा टॉपिक है। इंडस्ट्री बिहार से पूछा जाता है, बीमार इंडस्ट्री बोला गया है कई बार। और एम इंडस्ट्री में भी आपको एमएसएमई वाला जो सेक्टर है यानी सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग, ये तो फेवरेट टॉपिक है बीपीएससी का। तो एमएसएमई को बारे में स्कीम भी आपको पता होनी चाहिए, मुद्रा योजना जैसी स्कीम है। तो जैसे भी आप एग्रीकल्चर पे अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो तो आपको स्कीम जो उसके लिए चल रही है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए, चाहे तो आ, वो कोई भी स्कीम हो जो हाल फिलहाल में लॉन्च की गई हो या पहले से चल रही हो, उनको आप अगर वहाँ पे कोट कर देंगे तो बहुत अच्छा आपका बन जाएगा। और बिहार की स्कीम कोट कर देंगे तो और मज़ा आ जाएगा जीवन में। जैसे एग्रीकल्चर में आप ये जो सोलर पंप के लिए जो है स्कीम चलाई गई उसका कोट कर दें, या फिर और बहुत सारी स्कीम चलती हैं जो दो गुना करने की बात है इनकी इनकम को, उसका जिक्र कर दें, तो बहुत कुछ आपके पास होता है ऑलरेडी जो प्रीलिम्स में आप करंट पढ़ते हैं वो सब यहाँ काम आता है।
एमएसएमई के लिए मैंने बता ही दिया, मुद्रा योजनाएं जैसी कई सारी योजनाएं जो चल रही हैं उनका, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए चल रही हैं उनका भी जिक्र यहाँ कर सकते हैं। प्लानिंग यानी योजना से जो है, योजनाएं जो रखी गई उनसे क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी ब्रॉड लेवल पे कवर करना है। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ बिहार अच्छे से पढ़ के जाओ, कहीं से कोई भी क्वेश्चन पूछ लेता है, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ बिहार पे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो डिटेल्ड में आपको फिर से पढ़ना है। इकोनॉमिक सर्वे सारा देख जाओ ना दादा कि जो, जो प्राइमरी सेक्टर में क्या किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, सेकेंडरी सेक्टर में क्या किया जा रहा है, टर्सरी सेक्टर में क्या किया जा रहा है। जो सरकार बताती है ना, अपना ब्यौरा देती है कि हम प्राथमिक सेक्टर के लिए इतनी इनकम थी, इतना हमने ग्रो किया है प्राइमरी सेक्टर ने, 2.3 हो गया है, 2.1 था, 1.7 था, समथिंग समथिंग डाटा आपको इकोनॉमी में कोट करना ही पड़ेगा और जो उनका लक्ष्य है उसको भी कोट करना पड़ेगा। तो ये डिटेल्ड क्वेश्चन आता रहता है, इससे आपको अवेयर रहना है और अच्छे से बजट, अ, सर्वे को प्रिपेयर करके जाना ही है, ठीक है। बजट तो हो ही जाएगा, सर्वे हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन जैसे पूछा गया बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन का कारण क्या है और इसके उपाय क्या हो सकते हैं, तो इस तरीके से क्वेश्चन आता है। और ये आपको आर्थिक पिछड़ेपन यानी कि इसमें कई सारे सेक्टरों की बात हो जाएगी, इसमें प्राइमरी भी आ जाएगा, इसमें सेकेंडरी सेक्टर भी आ जाएगा, प्लानिंग भी आ जाएगा, तो एक ब्रॉड क्वेश्चन ये बन जाता है। जितना ज़्यादा आप सोच सकते हो उतना ज़्यादा आप लिख सकते हो। मैंने फिर कहा it is all about practising, if you are practicing regularly then you can attempt each one question, otherwise आप वहाँ हवा खाते रह जाओगे, कुछ नहीं पल्ले पड़ना, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करो। अच्छा, स्कीम्स इन न्यूज़ मैं पहले बोल चुका हूँ कि क्वेश्चन बार-बार स्कीम्स पे आता रहता है, निश्चय से आपको पता होना चाहिए, डाटा सहित सात निश्चय बिहार में चलते हैं, वहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। महात्मा गांधी नरेगा बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल इससे क्वेश्चन बनने की संभावना है, ये भी ब्रेड एंड बटर है आपके लिए कि अब हो सकता है आ जाए, तो इसको पे प्रिपेयर रखो। डेवलपमेंट रिपोर्टेड, अ, जो रिपोर्ट है वो आपको पता होगी किस स्कीम्स में कितना डेवलपमेंट हुआ है, डाटा सहित अगर आपको पता होगा तो काम हो जाएगा। तो स्कीम इन न्यूज़ आपको पता रखना है, पढ़ के जाना है, ताकि आपको वहाँ बगलें ना झांकना पड़े, ठीक है। चलिए साइंस एंड टेक पे आ जाते हैं। साइंस एंड टेक पे क्या इंपॉर्टेंट है, तो एनर्जी वाला जो चैप्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक बिहार का फेवरेट है, इसमें क्वेश्चन आता ही है। ऑल डायमेंशन आपको जो है कवर करने हैं कि प्रॉब्लम क्या है एनर्जी सेक्टर की, साइंटिफिक सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं। ध्यान रखना है वहाँ पे आप ना ज्ञान मत देना, नॉट देना ज्ञान, मैंने लिखा भी है नीचे, ज्ञान नहीं देना कि सरकार को ये करना चाहिए, सरकार को वो करना चाहिए। If you are attempting any question in science and tech then आपको साइंटिफिकली सॉल्यूशन ही देना है, मस्ट Think about it and सीख लो इसको। वहाँ ज्ञान मत बघारना कि भाई सरकार ये कर दे, सरकार वो कर दे, सरकार ये कर दे, सरकार सब कर रही है। आपको साइंटिफिक सॉल्यूशन वहाँ देने हैं, आप एक एडमिनिस्ट्रेटर बनने जा रहे हो, <laughs> ज्ञान नहीं देना, नेता नहीं हो, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, प्रॉब्लम आप बताओगे तो सॉल्यूशन उसका साइंटिफिक होना चाहिए। ये देख लो, पढ़ लो, बहुत टाइम है अभी आपके पास। एनर्जी में nuclear energy, hydro power energy, solar energy, सारे सेक्टर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये भी ज़रूरी है। डिजास्टर मैनेजमेंट से क्वेश्चन पूछा जाता है, बिहार में डिजास्टर का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, तो सिर्फ बाढ़ तक ही सीमित मत रह जाना, जितना ज़्यादा डिजास्टर कवर कर लोगे उतना, जैसे लाइटनिंग भी एक डिजास्टर है और जो भी तूफान भी डिजास्टर है, अब वहाँ पे बाढ़ तो है ही, बाढ़ तो है ही, सूखा भी डिजास्टर है, और इनके रीजन्स आप बताओ और फिर सॉल्यूशन दो साइंस के अनुसार, साइंटिफिक सॉल्यूशन देना है, बार बार बोल रहा हूँ, ज्ञान मत बघार देना, सरकार को ये करना है तो नंबर कट जाएंगे फिर, ठीक है। तो सॉल्यूशन देना है साइंस के अकॉर्डिंग ही, if you are attempting any question related to science and tech, ठीक है। तो सॉल्यूशन आपको देना है, वो भी साइंस के अकॉर्डिंग देना है, रीजन मैंने आपको बता दिया है कि बताना है, और स्कीम्स को रिलेट करेंगे, जैसे इंद्र वज्रा ऐप चल रहा है तो उसको आप वहाँ कोट करेंगे तो बहुत अच्छी तबीयत खुश हो जाएगी एग्जामिनर की, गदगद हो जाएगा, एकदम बैठ जाएगा कुर्सी पे कि दोनों पैर ऊपर करके कि महादेव प्रकट हो गए, ठीक है, कॉपी में। तो पॉल्यूशन भी आपको अच्छे से याद रखना है, ऑल टाइप पॉल्यूशन के बारे में पता हो, soil, water and air and all everything, you have to be quick about it, you have to learn the things easily, और जितना क्विक और जितना ब्रीफ आप इसको करोगे उतना बेहतर। पॉल्यूशन ऑल टाइप का आपको पता होना चाहिए, साइंटिफिक सॉल्यूशन बार बार बोल रहा हूँ, नोट देना ज्ञान वहाँ पे मत बघारना, नहीं तो मास्टर आपको ज्ञान ही देने के बदले ज्ञान जैसे ही नंबर दे देगा, ठीक है। तो साइंटिफिक सॉल्यूशन इसको आपको देना है, ठीक है। तो ये जो है मैंने सारे एस्पेक्ट्स को कवर किया है और इसी वे पे मैं कोशिश करूंगा कि आपकी प्रैक्टिस भी कराऊं एंड डाटा भी आपको दूं। और cracknow आपको कितना मददगार हो पा रहा है आपकी प्रिपरेशन में, मुझे ज़रूर लिखिए कमेंट बॉक्स में, और मैं आपको कितना अच्छे से समझा पा रहा हूँ मेरी भी तारीफ़ करिए ढेर सारी। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, थोड़ा मूड हल्का किया आपका। तो thank you so much for watching Cracknow and all the best for your upcoming exam for mains and thank you so much. Subscribe करना मत भूलिए, क्योंकि देखिए मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको अच्छा अच्छा चीज़ें दे पाऊँ, तो यू आपको भी करना चाहिए सब्सक्राइब, और दोस्तों को शेयर कर दो, जरा सा चुपके में दो मिनट लगेंगे, ठीक है। Thank you so much and Cracknow को सब्सक्राइब करने के लिए भी आपको एडवांस में thank you. Have a good day, जय हिंद।